Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा, पुस्तकालय अध्यक्ष, आज एक ऐसे महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने आया हूं जिसके बारे में बहुत सारे स्टूडेंट्स के जो है मध्य प्रदेश से फ़ोन, मैसेज, कॉल आ रहे थे। उन्होंने ये कहा है कि सर हमारा mppsc का एग्ज़ाम जो है वो नवंबर के अंदर प्रस्तावित है, लेकिन उससे पहले अभी 27 अगस्त को एमपी सेट LIBRARY SCIENCE का एग्जाम होने जा रहा है दोस्तों। तो मैं इस क्लास के माध्यम से ये बताना चाहता हूँ कि जो सबसे पहले जो mppsc librarian की जो तैयारी कर रहे हैं उस एग्जाम को देने से पहले आपको एमपी सेट का एग्जाम क्लियर करना होगा या फिर आपको यूजीसी नेट जो है एग्जाम क्लियर होना चाहिए दोस्तों। तो 27 अगस्त को जो आयोजित होने जा रहा है आपका एमपी सेट LIBRARY SCIENCE का जो एग्जाम है वो आपको जो है 27 अगस्त को जो है आयोजित होगा, इसलिए आपको उस एग्जाम के लिए सबसे पहले मेरी तरफ से हार्दिक जो बधाई है। अब मैं बात करने जा रहा हूं दोस्तों कि mppsc का जो librarian का जो, जो एग्जाम जो है वो आपका नवंबर महीने में प्रस्तावित है, जिसमें एमपी, mppsc librarian की टोटल कितनी पोस्ट है दोस्तों, 255 पोस्ट है। लेकिन आज हम इस वीडियो में mppsc librarian के जो syllabus है और एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा उसके बारे में हम संक्षिप्त में चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। आइए शुरुआत करते हैं आज का जो टॉपिक के ऊपर। और जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, आप सभी से निवेदन करते, निवेदन करना चाहता हूं कि आप हमारे इस टेलीग्राम चैनल पर आप जुड़ जाइए। हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक हमने दे दिया है, नहीं तो आप टेलीग्राम पर जाकर आप सर्च कर सकते हैं OSI for library science जी, ठीक है ना, जिसमें हम आपको जो आपके syllabus की जो पीडीएफ है, हर एक syllabus की जो पीडीएफ है और जो भी पूरे भारत के अंदर LIBRARY SCIENCE की हर छोटी मोटी जो न्यूज है, अपडेट है LIBRARY SCIENCE से संबंधित, हम आपको इस टेलीग्राम चैनल पर जो है जोड़, जो है यहाँ पर डाल देंगे, ठीक है ना। और जो विद्यार्थी अगर आपको किसी प्रकार से कोई डाउट है, इस दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, मैं आपसे खुद जो आपसे जो है बातचीत करूंगा दोस्तों। तो सबसे पहले हम बात करते हैं mppsc librarian की जो vacancy जारी हो गई थी और उनका जो एग्जाम की डेट है वो नवंबर में प्रस्तावित है। अब देखते हैं एग्जाम कब होता है इसका फाइनली, लेकिन सबसे पहले आज हम बात करते हैं इसके एग्जाम पैटर्न की बात करते हैं। देखिए दोस्तों, mppsc librarian की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों के लिए मैं बताना चाहता हूँ इसके अंदर दो पेपर होंगे। पहला पेपर होगा इसमें होंगे आपके 50 क्वेश्चन होंगे, लेकिन एक सवाल जो होगा वो कितने नंबर का होगा दोस्तों? चार मार्क्स का होगा। तो पचास क्वेश्चन होंगे तो एक सवाल चार मार्क्स का मतलब होता है टू हंड्रेड मार्क्स का जो है पहला पेपर होगा। उस पहले पेपर में क्या आएगा? मध्य प्रदेश का जीके आएगा, ठीक है ना भाई, मध्य प्रदेश का जीके आएगा। अब हम आगे डिटेल से भी करेंगे, तो मध्य प्रदेश का जीके आएगा। फिर उसके बाद जो है दूसरा पेपर होगा जिसके अंदर LIBRARY SCIENCE के डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे और वो भी एक क्वेश्चन कितने नंबर का होगा, जो है आपके चार नंबर का होगा। तो टोटल कितने हो गए? छह सौ मार्क्स का हो गया। तो पहला पेपर होगा इसमें पचास क्वेश्चन होंगे, दो सौ मार्क्स होंगे, एक घंटे का होगा। और दूसरा जो होगा सब्जेक्ट का होगा जिसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, छह सौ मार्क्स के होंगे, तीन सौ, सॉरी तीन घंटे का होगा। टोटल आपके पेपर में होगा दो सौ सवाल होंगे, आठ सौ नंबर का होगा। फिर इसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू होगा सौ नंबर का और कुल अंक आपका कितना होगा भाई? नौ सौ अंकों का होगा, ठीक है ना दोस्तों। तो आपका जो मेरिट है वो मेरिट आपके ध्यान रखना है, पहला पेपर पर, सेकंड पेपर पर और उसके बाद इंटरव्यू, तीनों को लेकर, तीनों को लेकर आपकी मेरिट बनेगी और मेरिट बनेगी आपको 900 में से, 900 नंबर में से आपकी मेरिट बनेगी दोस्तों। अब कुछ एग्जाम पैटर्न के बारे में और भी डिटेल से हम पढ़ लेते हैं। सबसे पहले तो बात बता रहा हूं मैं आपको कि ध्यान रखना है, परीक्षा का आयोजन दो सत्रों में होगा। दो सत्रों का मतलब होगा सबसे पहले पहला पेपर होगा, उसके अंदर आपके 50 सवाल होंगे, जिसके अंदर आपको मध्य प्रदेश का जीके होगा, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय लेवल का सामान्य ज्ञान होगा और कंप्यूटर के भी सवाल होंगे। और दूसरा जो पेपर होगा, पहला जो पेपर होगा 50 सवाल होंगे, डेढ़ सौ। दूसरा पेपर होगा जिसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना, और टोटल कितने होंगे? दो सौ क्वेश्चन होगा और प्रत्येक अंक जो है चार अंक का होगा। तो कुल मिला के दोनों पेपर होंगे वो होंगे आपके आठ सौ, सवा आठ सौ नंबरों का होगा। और प्रत्येक प्रश्न के लिए उत्तर है तो चार विकल्प दिए हुए होंगे, ध्यान रखना। ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, दोनों पेपर आपको ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, ध्यान रखना आपको, ठीक है ना। और अगर अभ्यर्थी ने एक से ज्यादा विकल्प भर दिए तो वो जो आंसर है वो गलत और निरस्त हो जाएगा। पहला पेपर जो है एक घंटे का होगा जिसके अंदर पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे और प्रत्येक सवाल के कितने अंक होंगे? चार अंक होंगे, ध्यान रखना। दूसरा पेपर होगा तीन घंटे का जिसमें क्वेश्चन होंगे डेढ़ सौ, लेकिन मार्क्स कितने होंगे भाई आपके जो है चार मार्क्स होगा, एक सवाल का हो गया। लेकिन दोनों ही प्रश्न पत्रों में अलग अलग आपको चालीस परसेंट अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखना। तो पहला पेपर होगा जिसमें पचास क्वेश्चन होंगे, आपको फोर्टी परसेंट क्वेश्चन आपका सही होना जरूरी है।
फोर्टी परसेंट का मतलब होता है पचास में चालीस, इसका मतलब बीस सवाल आपके सही होने ज़रूरी है। अगर बीस सवाल सही नहीं होंगे तो आप जो है कंपटीशन से बाहर हो जाएँगे। लेकिन दूसरा जो पेपर है डेढ़ सौ क्वेश्चन है, तो डेढ़ सौ में भी आपका फोर्टी परसेंट, तो डेढ़ सौ का फोर्टी परसेंट क्या हो गया, साठ क्वेश्चन। साठ क्वेश्चन अगर आपके सही नहीं होंगे तो आप जो है कंपटीशन से बाहर हो जाएँगे। तो सीधा लिखा हुआ है कि दोनों ही प्रश्न पत्रों में पृथक पृथक अलग अलग पेपर में आपको दोनों अलग अलग पेपर में चालीस परसेंट लाना आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। और पेपर का माध्यम होगा हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में होगा, ध्यान रखना। उसके बाद परीक्षा परिणाम के साथ प्रेषण हेतु अंतिम निर्धारित परीक्षा केवल प्राविधिक सफल विद्यार्थियों के लिए उनसे जो है जाएगा। जो भी विद्यार्थी सफल होंगे उनको जो है रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा, ध्यान रखना। और उसके बाद आपका जो इंटरव्यू होगा वो इंटरव्यू क्या होगा, सौ नंबर का आपका इंटरव्यू होगा दोस्तों, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है कि आपके लिए खुशी की बात है कि आपका जो एग्जाम होगा वो क्या होगा दोस्तों, ऑफलाइन होगा। ऑफलाइन का मतलब होता है ओएमआर सीट पर आधारित आपका जो है ये पेपर होगा, ध्यान रखना, ठीक है। और एग्जाम देने के बाद आप जो भी आपका कोई सवाल पर ऑब्जेक्शन है वो सात दिन के अंदर आपका जो है ऑब्जेक्शन मानिए होगा, ध्यान रखना। सात दिन के अंदर आप अपनी ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं दोस्तों। और भी बहुत सारे जो इसके अंदर जो पॉइंट्स हैं, मेन मेन पॉइंट्स मैंने आपको बता दिया है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और भी आप चीज़ें डिटेल से पढ़ सकते हैं। इसकी जो पीडीएफ है मैं आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको डाल दूँगा दोस्तों। तो अब आपको बात करते हैं कि इसमें दो पेपर होंगे। पहला जो पेपर होगा वो होगा आपका जनरल पेपर, जिसमें जिसका जो syllabus है, syllabus में जो है पहला टॉपिक होगा मध्य प्रदेश का इतिहास, संस्कृति और साहित्य, ठीक है ना। पहला पेपर में मध्य प्रदेश का इतिहास, संस्कृति और साहित्य आएगा। दूसरा टॉपिक आएगा जनरल पेपर में मध्य प्रदेश का भूगोल आएगा। तीसरा आएगा मध्य प्रदेश की राजनीति व अर्थशास्त्र आएगा, ठीक है। चौथा आएगा आपके अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय मध्य प्रदेश की महत्वपूर्ण घटनाएँ आएगी। पांचवा आएगा आपका कंप्यूटर। कंप्यूटर का मतलब होता है आईसीटी, ये आपका क्या आएगा, आईसीटी के सवाल होंगे। तो मतलब पहले पेपर में 50 क्वेश्चन होंगे जिसके अंदर ये पाँच टॉपिक दिए हुए हैं, ठीक है ना। हर टॉपिक में से 10-10 क्वेश्चन पूछे जाएँगे। तो 50 क्वेश्चन का पहला पेपर होगा और एक सवाल, ये टोटल 50 क्वेश्चन होंगे, लेकिन एक सवाल आपके चार नंबर का होगा। तो 50 इंटू चार, इसका मतलब टोटल 200 मार्क्स का होगा। कितने मार्क्स का होगा? 200 मार्क्स। लेकिन आपको 40 परसेंट लाना अनिवार्य होगा। लेकिन इसमें 40 परसेंट लाना क्या होगा, अनिवार्य होगा दोस्तों।
जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, सबसे पहले मैं आप सभी को कहना चाहता हूँ धन्यवाद, क्योंकि आप लोगों ने मुझे और हमारे इस online school India for library science जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है, जो एकमात्र LIBRARY SCIENCE के लिए बना हुआ है, आप लोगों ने इस चैनल को और मुझे इतना प्रेम और इतना स्नेह दिया है, इसके लिए मैं आपको तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ। जैसा कि आप सभी को पता है कि आज से एक साल पहले हमने ऐसे ही मजाक में एक वीडियो बनाया था, एक टॉपिक पढ़ाया था। वो टॉपिक इतना पॉपुलर हुआ राजस्थान में, और राजस्थान में हमने 2022 के अंदर जो है एक syllabus शुरू किया था राजस्थान ग्रेड थर्ड का, जिसमें पूरे राजस्थान में हमने एक रिजल्ट दिया था। पूरे राजस्थान में इनकी जो थर्ड रैंक आई थी, कितनी रैंक आई थी पूरे राजस्थान में थर्ड रैंक जो आई है नैना सैनी, इनको बधाई देना चाहता हूँ। और इसी के साथ, इसी के साथ हमारे राजस्थान में हमने यहाँ से 120 प्लस जो है स्टूडेंट्स को ये सिलेक्शन दिया है, ये LIBRARIAN बने हैं और इनका जो चयन हो चुका है। और आज ये जो 120 प्लस जो लोग हैं जो हमारे यहाँ से पढ़े, हमने उनको अच्छा मार्गदर्शन दिया और उन्होंने अपनी मेहनत से और जो आज इस मुकाम पर पहुंचे हैं, हम उनको आज जो है बधाई देते हैं दोस्तों। तो पहला पेपर हो गया। अब जो हम बात करते हैं दोस्तों सेकंड पेपर, तो सेकंड पेपर आपका सब्जेक्ट होगा और टोटल क्वेश्चन जो होंगे वो होंगे आपके 150 होंगे और एक सवाल आपका 4 नंबर का, तो कितना हो गया आपके, तो 600 नंबर का जो है आपका क्या होगा, पेपर होगा, ध्यान रखना, ठीक है। अब जो है इसका जो syllabus है, देखिए दोस्तों मैं आपको इस syllabus के, आ, syllabus का, आ, डिटेल से बताने से पहले मैं ये कहना चाहता हूँ, अगर आपने यूजीसी एनटीए नेट का जो syllabus देखा, तो अगर कोई विद्यार्थी syllabus को लेकर कंफ्यूजन है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो एनटीए नेट का जो syllabus होता है, तो नेट में भी 10 यूनिट होती है और उसके बाद अगर नेट का जो syllabus कवर कर लेता है तो उसको बाद में अलग से syllabus पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो नेट का syllabus करने के बाद चाहे वो राजस्थान कॉलेज LIBRARIAN की तैयारी कर रहा हो, चाहे mppsc की तैयारी कर रहा हो, चाहे दिल्ली यूनिवर्सिटी की तैयारी कर रहा हो, किसी भी कॉलेज LIBRARIAN या यूनिवर्सिटी LIBRARIAN की तैयारी करना चाहता है, वो एनटीए नेट का syllabus ही सेम होता है, ध्यान रखना। तो चाहे एनटीए नेट के syllabus में 10 यूनिट है, चाहे आप mppsc की तैयारी कर रहे हो उसमें भी 10 यूनिट है। तो पहला जो यूनिट है, पहला यूनिट है सूचना ज्ञान और पुस्तकालय, ये पहला यूनिट है आपका syllabus. दूसरा है आपका फाउंडेशन, कौन सा यूनिट है दोस्तों, फाउंडेशन में ये सारे टॉपिक हमने पढ़ना है। तीसरा टॉपिक है रेफरेंस और इंफॉर्मेशन सोर्स, ये आपका तीसरा यूनिट होगा। चौथा यूनिट है आपके रेफरेंस और इंफॉर्मेशन सर्विस हो गया। उसके बाद पांचवा हो गया नॉलेज ऑर्गेनाइजेशन, ये आपका पांचवा टॉपिक हो गया। छठा है यूनिट आपका, ध्यान रखना है, पुस्तकालय मैनेजमेंट का हो गया, ठीक है दोस्तों। सातवां हो गया आपके कंप्यूटर एंड सूचना प्रौद्योगिकी, कंप्यूटर एंड इंफॉर्मेशन हो गया। और आठवां जो होता है आपके लाइब्रेरी ऑटोमेशन हो गया आपका। उसके बाद नौवां टॉपिक होता है रिसर्च मेथड, ठीक है ना। और उसके बाद आप दसवां टॉपिक होता है लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन सिस्टम। तो ध्यान रखना है अगर आप एनटीए नेट की तैयारी करना चाहते हो या एनटीए नेट की तैयारी कर रहे हो, अगर आप नेट का syllabus, तो नेट का जो LIBRARY SCIENCE का जो syllabus है और mppsc का जो syllabus है वो सेम होता है, हमेशा एक जैसा होता है, ध्यान रखना। अलग अलग क्या है, क्योंकि नेट के अंदर उन्होंने पूरा टॉपिक दे दिया है, तो वो पूरा टॉपिक वो एज it जो कॉपी करके, चाहे mppsc का सेम होगा चाहे राजस्थान कॉलेज LIBRARIAN का होगा, वो हमेशा सेम ही syllabus होता है। आप आराम से जो है syllabus को जो है वेरीफाई कर सकते हो। जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, आप सभी से कहना चाहता हूं, आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। उसके अंदर हमने एनटीए नेट का syllabus डाल दिया, नेट का पहला पेपर का भी डाल दिया, mppsc का भी जो है पीडीएफ डाल देंगे, सारा सब कुछ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलता रहेगा दोस्तों, ठीक है। और जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, आप सभी से मैं कहना चाहता हूं कि हम 1 सितंबर से यूजीसी एनटीए नेट का जो syllabus शुरू करने जा रहे हैं, वही एनटीए नेट का जो syllabus है वो mppsc का रहेगा, राजस्थान कॉलेज LIBRARIAN का रहेगा, दिल्ली यूनिवर्सिटी का रहेगा दोस्तों, ठीक है ना। तो यूजीसी नेट का जो कोर्स लॉन्च करने जा रहे हैं वही syllabus जो है आपका सेम रहेगा। तो जो भी विद्यार्थी तैयारी करना चाहते हैं, mppsc कॉलेज LIBRARIAN की तैयारी करना चाहते हैं, राजस्थान LIBRARIAN की तैयारी करना चाहते हैं, आप हमारा यूजीसी नेट सेट का syllabus ले सकते हैं। लेकिन syllabus लेने से पहले मैं आप सभी को यही कहना चाहता हूं कि आप जो है हमारे ऐप के अंदर जाना है आपको और अपने पास जो एनटीए नेट का syllabus अपने हाथ में रखना है। फिर आप ऐप के अंदर जाकर आपको देखना है कि वास्तव में हम आपको syllabus के हिसाब से पढ़ा रहे हैं नहीं पढ़ा रहे हैं। अगर हम आपको syllabus के हिसाब से पढ़ा रहे हैं, जब आप उसमें कुछ हर, जैसे आपके syllabus में 10 यूनिट है, हर यूनिट का हम एक एक टॉपिक जो है वो हम आपको डेमो के रूप में वहां पर दे देंगे, फ्री कंटेंट दे देंगे, जिसमें एक वीडियो होगा, पीडीएफ होगा और टेस्ट होगा। हर एक टॉपिक का हर एक यूनिट में वीडियो होगा, हर एक यूनिट में पीडीएफ होगा, हर यूनिट में एक आपका क्या होगा दोस्तों, टेस्ट होगा, ताकि आप आराम से कंपैरिजन कर सकते हैं। जब आप हमारे ऐप के अंदर विजिट करोगे तो आप अन्य टीचर्स के भी ऐप के अंदर विजिट कीजिए और जिसका टॉपिक, जिसका ऐप आप, ऐप अगर आपको समझ में आता है और जिस ऐप के अंदर syllabus के हिसाब से टॉपिक है, वहां से आप तुरंत प्रभाव से पढ़ना शुरू कर दीजिए दोस्तों। और हम इसके अंदर एक टेस्ट सीरीज भी ला रहे हैं जिसके अंदर करीबन 5000 क्वेश्चंस की टेस्ट सीरीज होगी। पहले तो हम टॉपिक वाइज टेस्ट देंगे, फिर उसके बाद यूनिट वाइज हम टेस्ट देंगे आपको दोस्तों। तो जो भी विद्यार्थी नए हैं, आप सभी से कहना चाहता हूं कि आप हमारे इस ऐप को डाउनलोड कीजिए और 1 सितंबर से हम यूजीसी एनटीए नेट का कोर्स शुरू करने जा रहे हैं दोस्तों।
यूजीसी जो भी विद्यार्थी चाहे एनटीए नेट की तैयारी कर रहे हो, चाहे सेट की तैयारी कर रहे हो, LIBRARY SCIENCE की, तो हमारा जो कोर्स होगा वो कोर्स होगा आपका बायलिंगुअल होगा। क्या होगा दोस्तों? बायलिंगुअल होगा, ध्यान रखना, ठीक है ना। हमारा जो पूरा जो कंटेंट है वो क्या होगा आपके बायलिंगुअल होगा और पेपर वन भी होगा नेट, नेट का जो पहला पेपर है, नेट का पेपर फर्स्ट भी होगा और आपका नेट जो है पेपर टू भी होगा, ध्यान रखना। पेपर वन और पेपर टू दोनों होंगे, ध्यान रखना। इसके अंदर जनरल पेपर होता है नेट का और सेट का जो होता है वो आपका रहेगा और उसके बाद पेपर टू भी आपका रहेगा विथ टेस्ट सीरीज। ये आपको जो है टेस्ट सीरीज फ्री रहेगी, ध्यान रखना। अब टेस्ट सीरीज जो है, अब टेस्ट सीरीज हम दो तरीके से देंगे। एक तो हम टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज हम आपको दे रहे हैं, एक आपको यूनिट वाइज टेस्ट सीरीज भी हम देंगे, ध्यान रखना। उसके बाद ये पूरा जो कोर्स है वो आपका न्यू अपडेटेड कोर्स होगा, ध्यान रखना। ठीक क्या होगा? न्यू अपडेटेड कोर्स होगा। और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात करना चाहता हूँ कि ये आपको यूजीसी नेट का जो कोर्स है वो आपको रिकॉर्डेड क्लास मिलेगी, ध्यान रखना। ठीक है दोस्तों, ये पूरा जो कोर्स है वो रिकॉर्डेड क्लास मिलेगा। एक सितंबर तक हम उसके अंदर करीबन एनटीए नेट का करीबन हम जो है सेवेंटी परसेंट कोर्स अपलोड कर देंगे। बाकी का जो थर्टी परसेंट कोर्स है हम आपको सितंबर, अक्टूबर, नवंबर तक हम पूरा करवा देंगे। हमारी कोशिश ये रहेगी आपको नवंबर तक पूरा एनटीए नेट का syllabus पूरा करा देंगे, ताकि आपका जो है नेट का जो एग्जाम है दिसंबर वो भी दे सकते हैं, सेट भी दे सकते हैं और mppsc का भी एग्जाम दे सकते हैं दोस्तों। लेकिन एक सितंबर तक हम आपके syllabus का सेवेंटी परसेंट कोर्स जो है आपके अंदर ऐप के अंदर अपलोड कर देंगे अकॉर्डिंग टू syllabus. इसलिए आप एनटीए नेट का syllabus का प्रिंट आउट निकालना है और हमारे ऐप के अंदर जाना है और आपको ऐप के अंदर पूरा कंटेंट को देखना है। जब आप पूरे कंटेंट से सेटिस्फाइड, सेटिस्फाइड हो जाएं, उसके बाद आप लोगों को मेरे से बात करना है, उसके बाद आपको डिसीजन लेना है कि कोर्स लेना कि नहीं लेना दोस्तों। इसलिए जब भी आप कोर्स ले रहे हो, यूजीसी नेट का कोर्स लेना है, mppsc की तैयारी कर रहे हो, राजस्थान कॉलेज librarian की तैयारी कर रहे हो, दिल्ली यूनिवर्सिटी की तैयारी कर रहे हो, छत्तीसगढ़ सेट है, कर्नाटक सेट की अगर आप तैयारी कर रहे हो, तो आप एक बार हमारे एनटीए नेट का syllabus लेकर ऐप को विजिट करना है। जब आप सेटिस्फाइड हो जाए तो एक बार मेरे से बात जरूर करना है, उसके बाद आपको डिसीजन लेना कोर्स लेना या नहीं लेना है। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर फिर से कह रहा हूँ, कोर्स बेचने के लिए नहीं आया हूँ। मेरा एक ही उद्देश्य है आप लोगों के लिए, आप लोगों का अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करवाना है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस सेट उपलब्ध कराना है, ताकि जो है आप भविष्य में एक अच्छी तरह से librarian बन सके दोस्तों। और एक सबसे पहले ये कहना चाहता हूँ कि जो हमारे कोर्स के अंदर जो पीडीएफ है, LIBRARY SCIENCE की जो पीडीएफ है, वो पीडीएफ आपको डाउनलोड नहीं कर पाओगे, आपको हैंड रिटन नोट्स बनाना होगा। बहुत सारे विद्यार्थी कह रहे हैं कि हमें पीडीएफ दे दो, पीडीएफ दे दो। पीडीएफ आपको किसी हालत में नहीं मिलेगी, चाहे आप कोर्स खरीदो या नहीं खरीदो आप। ठीक है दोस्तों, आपको हैंड रिटन नोट्स बनाने होंगे, ध्यान रखना। पीडीएफ डाउनलोड नहीं होगी, पीडीएफ आप आपको आपको प्रोवाइड नहीं कराएंगे, पीडीएफ डाउनलोड नहीं होगी, मतलब पीडीएफ आपको ऐप के अंदर ही मिलेगी। ऐप के अंदर पीडीएफ पीडीएफ को देकर आपको नोट्स बनाने होंगे। पीडीएफ डाउनलोड नहीं होगी, पीडीएफ प्रिंट आउट नहीं निकलेगा आपको। इसलिए सो सच सोच समझकर आपको डिसीजन लेना है कि आपको आगे क्या करना है, आपको मेहनत करनी है, वो आप पे डिपेंड करता है। हम आपको अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करा देंगे, हर टॉपिक पर टेस्ट सीरीज और पीडीएफ टेस्ट सीरीज, और हम आपको अच्छा सा दे सकते हैं दोस्तों। अधिक जानकारी के लिए मेरे दिए गए नंबर पे आप कभी भी कॉल कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद।
इस क्लास को पूरी देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरीके की और क्लास देखने के लिए यहाँ पर आप क्लिक करें। जो विद्यार्थी टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं, उन टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां से आप जुड़ सकते हैं। और हमारे OSI फैमिली से जुड़ने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि भविष्य में और अच्छी से अच्छी क्लास आपको मिल सके।